दो कप मैदा लीजिए। If you have no measuring cup you can set a bowl for it. Then add salt to taste, one tablespoon sugar powder, two tablespoon oil, half tablespoon baking powder, one fourth tablespoon baking soda, half cup curd. Mix it well. अब डो बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा हल्का गर्म पानी। मैंने यहाँ four to five spoon water add किया है। अब तीन से चार मिनट के लिए इसे अच्छे से गूँथ लेंगे। अब नान के लिए हमारा परफेक्ट डो बन के तैयार हो चुका है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और एक से दो घंटे के लिए इसे कवर करके रख लेंगे। एक दो घंटे के बाद हम कवर निकाल लेंगे। अब हमारा डो पहले से भी ज़्यादा सॉफ्ट है, इसे और एक मिनट के लिए गूँथ लेंगे। अब हम इसकी लोइयाँ तोड़ लेते हैं। यहाँ हम पांच लोइयाँ तैयार किए हैं। नान बनाने के लिए हम एक लोई उठा के सूखे मैदे में लपेट लेंगे और फिर इसे बेलेंगे। हम इसे ओवल शेप में या फिर गोल और जैसे हमें अच्छा लगे वैसे बेल के तैयार कर सकते हैं। हम इसे थोड़ा मोटा बेलेंगे। डालेंगे थोड़ा सा काला जीरा। अगर आप चाहे तो चॉप किए हुए धनिया पत्ते भी डाल सकते हैं। फिर इसे हल्के से प्रेस कर लेंगे। उसके बाद इसे उल्टा करके इसकी बैक साइड में थोड़ा थोड़ा करके पानी लगाएंगे ताकि ये चारों तरफ से हल्का गीला हो जाए। अब हमारा नान सिकने के लिए तैयार है, लेकिन इससे पहले हम चेक कर लेंगे कि हमारा तवा गर्म है कि नहीं। अगर तवा गर्म है तो हम नान को सेकने के लिए तवे पे डाल देंगे। गीली सरफेस को नीचे की तरफ रखें। कुछ टाइम बाद जब नान के ऊपर से बबल्स आना शुरू हो जाएगा, इसका मतलब हमारा नान नीचे की तरफ से होने लगा है। हम तवे को उल्टा करके नान को डायरेक्ट फ्लेम पे सेकेंगे। फ्लेम को मीडियम रखें। नान बनाने के लिए हमेशा लोहे की तवा यूज़ करें। इसी तरीके से तवे को घुमा घुमा कर नान को सेकना है ताकि ये चारों तरफ से अच्छे से सिक जाए। अब देखिए हमारा नान अच्छे से सिक गया है और नान के ऊपर चारों तरफ ब्राउन स्पॉट्स भी आ गए हैं, यानी हमारा नान बन के तैयार हो गया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए बैक साइड भी अच्छे से हो गया है। अब हम इस पे बटर लगाएंगे जो कि हमने मेल्ट करके रखा हुआ था। अच्छे से बटर लगा लेंगे। अब हमारा tasty butter naan is ready. हम दूसरा नान बेल कर तैयार कर लेते हैं। पहले की तरह इस पे डालेंगे थोड़ा सा काला जीरा। आप चाहे तो चॉप किए हुए धनिया पत्ते भी डाल सकते हैं। फिर हम इस पे ऐड करेंगे थोड़ा सा ग्रेटेड गार्लिक और फिर इसे हल्के से प्रेस कर लेंगे।
उसके बाद इसे उल्टा करके इसकी बैक साइड में पानी लगा लेंगे ताकि चारों तरफ से हल्का गीला हो जाए। अब हमारा Naan सीखने के लिए तैयार है। पहले हम चेक कर लेंगे तवा गर्म है कि नहीं, फिर हम Naan को तवे पर डाल देंगे सेकने के लिए। कुछ टाइम बाद जब बबल्स आना शुरू हो जाएगा, हम तवे को उल्टा करके डायरेक्ट फ्लेम पे Naan को अच्छे से सेक लेंगे। तवे को ऐसे घुमाते रहना है ताकि चारों तरफ अच्छे से सीख जाए। हम इसे बीच में झाँक कर देख सकते हैं कि हमारा Naan चारों तरफ से अच्छे से सीख रहा है या नहीं। अब हमारा दूसरा Naan भी बनकर तैयार हो गया है। आप इसे घर पे ट्राई कर सकते हैं। ये बनाना बहुत ही इजी होता है और ये खाने में बहुत ही Tasty एंड सॉफ्ट होता है। इसे आप आपकी पसंदीदा कोई भी gravy curry के साथ सर्व कर सकते हैं। अब हम इस पर अच्छे से बटर लगा लेंगे। Guys, if you like my video then please like and share it and don't forget to subscribe my channel. अब हमारा garlic butter naan is ready. Thanks for watching.